Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज के इस लेक्चर में हम लोग फिर से रिज्यूम कर रहे हैं जो हम लोगों ने कर रहा था jssc je में प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, और चाहे वो कोई भी ब्रांच हो, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल तो और माइनिंग इंस्पेक्टर, वो सब के लिए ये क्वेश्चन बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट्स हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस ऑलरेडी jssc je का जो सिविल इंजीनियरिंग का एग्जामिनेशंस हुआ था वेरियस शिफ्ट में, जैसे फर्स्ट शिफ्ट जो ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को हुआ था उसका मैंने ऑलरेडी डिस्कस करा दिया है वन ट्वेंटी क्वेश्चन जनरल इंजीनियरिंग का एंड रीजनिंग जी के जी एस का। तो एट्टी क्वेश्चंस आप लोगों को भी पता है कि अस्सी क्वेश्चन जो रहता है वो जनरल इंजीनियरिंग का रहता है, जिसमें सिविल, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल रहता है, एंड फोर्टी क्वेश्चन जो रहता है जिसमें G K G S reasoning current affairs ये सब रहता है। तो जो फोर्टी क्वेश्चंस है तो उसमें से अगर आप जेएसएससी की किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जेएसएससी की कोई भी एग्ज़ाम की, तो फोर्टी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट एंड बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि ये ऑलरेडी previous year questions है और जितने भी previous year question होगी jssc je की वो मैं आपको ज़रूर डिस्कस करूंगा अपने चैनल पे। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल Engineer mind को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो, और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ें शेयर करो ताकि जो लोग भी प्रीवियस ईयर को कवर करना चाहते हैं वो आसानी से कर सके। क्योंकि मैं जितने भी शिफ्ट में एग्ज़ाम हुई है jssc junior engineer की, वो सारे पेपर्स, सभी पेपर्स को कवर कराऊंगा हर एक शिफ्ट का, और सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, सबका जनरल इंजीनियरिंग एंड सबका ब्रांच पेपर मैं ज़रूर आप लोगों को कवर करवाऊंगा। तो इसलिए चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, ग्रुप में शेयर करें। और आपको बता दें कि अगर आप jssc cgl या C H S L intermediate level या किसी भी जेएसएससी की कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप जो फोर्टी क्वेश्चंस है, मीन्स दो पार्ट में हर एक शिफ्ट का दो पार्ट जो रहता है वो आप ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें G K G S reasoning current affairs आपके लिए बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट है और ये ऑलरेडी प्रीवियस ईयर्स में पूछा गया क्वेश्चन है, तो कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट्स हो सकता है जेएसएससी की, चाहे वो जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो या फिर jssc junior engineer की टेक्निकल एग्जाम हो। और आपको बता दें कि जेएसएससी की जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, जो ऑफलाइन का, ऑफलाइन एग्ज़ाम हुआ था, पेपर कैंसिल हो गया था, वो भी मैंने सोचा है कि कवर करवा दूंगा, लेकिन पहले मैं सोचा हूँ कि ऑनलाइन वाला शिफ्ट कवर करवा देता हूँ ताकि आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आ जाएगा कि किस टाइप का पैटर्न का क्वेश्चन आ रहा है। क्योंकि बहुत से लोग, बहुत से कैंडिडेट्स में नए भी होंगे जो कि अच्छे से इंटरेस्ट लेकर के इसको कवर कर रहे होंगे, और बहुत से स्टूडेंट ऐसे होंगे जिसका जो कि इस शिफ्ट का एग्ज़ाम ऑलरेडी दिए होंगे। तो थोड़ा सा आपको मतलब अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि आप ऑलरेडी ये क्वेश्चंस देख लिए हैं, तो आपको लगेगा आपके लिए ये ओल्ड हो जाएगा। तो फिर भी आप कोशिश करें कि जो आपके लिए न्यू शिफ्ट है उसको अच्छे से देखें। तो हम एक एक करके सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे, लेकिन एक ही बार में नहीं कर पाएंगे। और आज हम बहुत दिनों के बाद इसलिए आ रहे रिज्यूम कर रहे हैं क्योंकि कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, मैं भी अपने वर्क में बिजी था, इसी वजह से मैं नहीं कर पा रहा था। तो चलिए आज जब हम लोग फिर से ट्वेंटी क्वेश्चन Per day की तरह स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन से select the figure from among the given options that can replace the question mark in the following series. तो इसमें से मीन्स क्या है कि आपको जो सीरीज है वो ढूंढना है कि सर्कल को पहले वहाँ पर कोना पे रखा गया था, इसके बाद कोने से उठा करके इस कोने में रखा गया, फिर इस कोने से फिर इस कोने में रखा गया, फिर यहाँ से अगर चेंज किया जाए तो कहाँ पर रखा जाएगा। तो इसका जो करेक्ट सीक्वेंस होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से तीन कथन दिए गए हैं, जिसके बाद लास्ट जो शिफ्ट था उसमें से इंग्लिश वाला था, जीके जीएस रीजनिंग भी, क्योंकि वो उस टाइप का ही शिफ्ट, क्योंकि उन्होंने इंग्लिश में सबमिट किया होगा तो इसलिए इंग्लिश का ही था। इसमें भी आपको कुछ क्वेश्चंस इंग्लिश में भी मिल जाएंगे जीके जीएस रीजनिंग का, और कुछ क्वेश्चंस, मैक्सिमम क्वेश्चंस ये वाला पार्ट में हिंदी का ही मिलेगा आपको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन कथन दिए गए हैं, जिसके बाद तीन निष्कर्ष एक, दो और तीन दिए गए हैं। कथनों को सत्य मानते हुए भले ही वे सामान्य रूप से ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होते हों, लेकिन यहाँ पर निर्णय लें कि कौन सा निष्कर्ष कथनों का तार्किक रूप से अनुसरण करते हैं। तो ये वाला देखना है, सभी यात्री इंजीनियर हैं, कुछ यात्री क्लर्क हैं, कोई इंजीनियर जियोग्राफर नहीं है। तो इस टाइप का क्वेश्चंस आपको हर एक शिफ्ट में मिल जाएगा और एक क्वेश्चंस इस टाइप का रीजनिंग से आपका रहता ही रहता है। तो यहाँ पर पूछा गया है केवल निष्कर्ष एक और दो अनुसरण करते हैं, तो कुछ इंजीनियर क्लर्क हैं और कोई यात्री जियोग्राफर नहीं है, क्योंकि कोई इंजीनियर जियोग्राफर नहीं है। और जितने भी इसमें बस टेक्निकली देखना है, इसमें माइंड अप्लाई करना है। जब जितना भी पैसेंजर है सब इंजीनियर हैं और यहाँ पर लिखा गया है कोई इंजीनियर जियोग्राफर नहीं है, तो इसमें पूछा गया निष्कर्ष कुछ इंजीनियर क्लर्क हैं, ये हो सकता है क्योंकि जितने भी यात्री हैं सब क्या है, इंजीनियर है, तो उसमें से क्लर्क भी हो सकता है। कोई यात्री जियोग्राफर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ कोई इंजीनियर जियोग्राफर नहीं है। तो ऑब्वियसली कि जब सारे इंजीनियर जो है वो यात्री जो है सब इंजीनियर ही हैं, लेकिन यहाँ पर बोला गया है कोई इंजीनियर जियोग्राफर नहीं है, तो जब कोई इंजीनियर जियोग्राफर नहीं है तो कोई यात्री जियोग्राफर नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि जितने भी इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड अपडेट्स रहती है Jharkhand बिहार की, यूपी की, मैक्सिमम मैं दे ही देता हूं और कोशिश करता हूं कि जो स्टडी मटेरियल है इम्पोर्टेंट वो भी आपको अच्छे से बता दूं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक से छः तक क्रमांकित छः बॉक्स एक के ऊपर एक करके रखे गए हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वे इसी क्रम में हों। बॉक्स छः के नीचे केवल दो बॉक्स रखे गए हैं, बॉक्स चार ठीक बॉक्स दो के ऊपर हैं, बॉक्स पाँच और बॉक्स छः के बीच केवल दो बॉक्स रखे गए हैं, बॉक्स एक और बॉक्स चार के बीच केवल तीन बॉक्स रखे गए हैं, बॉक्स एक ठीक बॉक्स तीन के नीचे हैं, बॉक्स छः के ठीक ऊपर कौन सा बॉक्स रखा गया है। तो इसको सीक्वेंस में करके देखना है, तो आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, बॉक्स दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक से छः तक क्रमांकित छह छड़ों में से छड़ एक छड़ चार से हल्का है। इस टाइप का क्वेश्चन लास्ट टाइम भी जो शिफ्ट था उसमें मैंने करवाया था और उसमें पूछा भी गया था। तो इस टाइप का एक क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछा गया और आपको एग्जाम में आएगा ही आएगा। एक से छः तक क्रमांकित छह छड़ों में से छड़ एक छड़ चार से हल्का है, छड़ छः छड़ तीन से हल्का है, छड़ पाँच छड़ दो से भारी है, छड़ एक छड़ पाँच से भारी है, छड़ तीन छड़ दो से हल्का है। कौन सी छड़ सबसे भारी है? तो छड़ चार जो है वो सबसे ज़्यादा भारी होगा। तो इसमें बस माइंड अप्लाई करना है, इस टाइप का क्वेश्चन एक आपका एग्जाम में आएगा ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगा। तो इसमें दिया हुआ है H B R fifteen, L F B twenty nine, P L J fifty seven, T N D one one three. तो आपको अल्फ़ाबेट लिखना है और सबका सीक्वेंस देखना है, किस किस पोजीशन को कैसे ऐड करके, मल्टीप्लाई करके, सब्सट्रैक्शन करके क्या है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। इस टाइप का एक क्वेश्चन आएगा आपका एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी को जल में घोलने पर किस प्रकार का परिवर्तन होता है? तो अगर आपको बता दें कि जो परिवर्तन होता है, रासायनिक परिवर्तन होता है और भौतिक परिवर्तन होता है। तो रासायनिक परिवर्तन वैसा परिवर्तन होता है जिसको हम लोग केमिकल चेंजिंग रिएक्शन बोलते हैं। तो केम, केमिकल रिएक्शन तब होता है जब किसी भी चीज़ को अगर हम उसमें चेंज करें तो वो फिर उसी शेप एंड साइज या उसी कलर में या उसी मतलब उसका जो प्रॉपर्टीज था उसमें फिर से रिटर्न बैक नहीं आता है, तो वो क्या होता है, केमिकल प्रोसेस होता है और केमिकल चेंजिंग होता है, केमिकल रिएक्शन होता है। लेकिन अगर हम उसको फिर से उस शेप साइज एंड उसी प्रॉपर्टीज में ला सकते हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, physical reaction. Physical reaction means अगर चीनी को हम लोग घोल बनाते हैं, चीनी का शुगर का सॉल्यूशन बनाते हैं, तो फिर इसको गर्म करेंगे तो फिर से हमारा चीनी आ जाएगा, गर्म करने के बाद सूखेगा जब तो वो सॉलिड हो जाएगा। तो ये क्या है, भौतिक परिवर्तन। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन साइंस से था। तो GK GS current affairs reasoning सबसे क्वेश्चन आपको रहेगा। ये भी क्वेश्चन साइंस से है। नेक्स्ट जो है, निम्नलिखित में से किस प्रतिबिंब को स्क्रीन पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है? तो ये एकदम इजी क्वेश्चन है, आभासी प्रतिबिंब, इमेजनरी इमेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जठर नाल का कौन सा भाग मल निर्माण में शामिल होता है? बृहदांत्र। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ये भी बायोलॉजी का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what type of motion is involve with motion of the hand while running? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑसिलेटरी मोशन। ऑसिलेटरी मोशन क्यों होगा ऑसिलेटरी मोशन? क्योंकि हमारा हैंड जो है वो आगे पीछे आगे पीछे करता है, दोलन करता है, ऑसिलेशन करता है। तो इसीलिए जो हमारा हैंड है जब हम लोग रन करते हैं तो इसका उसमें जो मोशन होता है वो ऑसिलेटरी मोशन होता है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the combination of two or more cells is called. जब दो सेल को हम लोग कंबाइन करते हैं, एक साथ जोड़ते हैं, सपोज एक सेल ये है और दूसरा सेल ये है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बैटरी बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन है ये सब, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी का क्वेश्चन मैक्सिमम आ रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वृत्त के रूप में सात मीटर व्यास वाले एक तार को एक आयत के रूप में मोड़ा गया है जिसकी लंबाई और चौड़ाई छः अनुपात पाँच के अनुपात में आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करें। ये भी क्वेश्चन बहुत इजी है, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन पहले देख लेना, एक वृत्त के रूप में सात मीटर व्यास वाले एक तार को एक आयत के रूप में मोड़ा गया। तो एक सर्कल है और इसको फिर क्या किया गया, इस टाइप से मीन्स रेक्टेंगल के फॉर्म में इसको बना दिया गया। तो दोनों का जो पूछ रहा है मीन्स एरिया, तो दोनों का एरिया का जो रेशियो है उसको इक्वल कर देंगे तो पता चल जाएगा। एक में फाइव इंटू जो एरिया होगा जिस जिसकी लंबाई और चौड़ाई छः अनुपात पाँच के अनुपात में है, तो इसका सिक्स रेशियो फाइव में करेंगे तो जितना आएगा तो वो उसका करेक्ट आंसर है। तो करने के बाद आप देखो दोनों का एरिया को इक्वल करेंगे तो थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से ज़्यादा हम लोग इसको डिस्कस इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि फिर वीडियो लेंथी हो जाएगा और आप स्किप कर देंगे तो स्किप कर देंगे तो आपको भी लॉस होगा, इसीलिए हम लोग बस क्वेश्चंस को देख रहे हैं और इसका आंसर कर रहे हैं, क्योंकि ये थोड़ा इजी क्वेश्चंस है। रीजनिंग अगर आपको आता है तो आसानी से बन जाएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर है तो अदरवाइज आपको एक क्वेश्चन में पंद्रह से बीस मिनट एक घंटा भी लग सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शंकु और गोले की त्रिज्या समान अर्थात पंद्रह सेंटीमीटर है, यदि शंकु और गोले का आयतन भी समान है तो शंकु की ऊंचाई ज्ञात करें। तो यहाँ पर भी सेम क्वेश्चन है, शंकु और गोले का जो आयतन है उसको इक्वल करना है तो इसका हाइट निकल जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सिक्सटी सेंटीमीटर। इसमें फॉर्मूला बेस्ड है, फॉर्मूला आना चाहिए आपको कोन और स्फीयर का जो एरिया है और वॉल्यूम है वो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर रीजनिंग से है, क्वेश्चन है तीन व्यक्ति ए बी और सी एक कार से यात्रा पर जा रहे हैं। ए पहले दो घंटे के दौरान एटी के एम पी एच की औसत चाल से कार ड्राइव करता है, बी अगले दो घंटे के दौरान नाइन्टी के एम पी एच की औसत चाल से ड्राइव करता है और सी अगले दो घंटे के दौरान 100 के एम पी एच की औसत चाल से ड्राइव करता है। वे ठीक छः घंटे बाद अपने गंतव्य पर पहुंच जाते हैं पहुंचते हैं। उनकी औसत चाल किलोमीटर पर आवर में ज्ञात करें। तो इस टाइप का एक क्वेश्चन हर एक सीट में आपको मिल जाएगा और इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चंस, ये सब रीजनिंग का क्वेश्चंस है और मैथ का। एटी फोर हंड्रेड के फाइव बाई सेवन का three by four minus twenty eight hundred के थर्टी सेवन के वन बाई फाइव के थ्री बाई टू का मान ज्ञात कीजिए। ये बहुत इजी क्वेश्चंस है, इसको कैसे सॉल्व करना है आपको पता है। तो इसको सॉल्व करेंगे जब तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा फोर वन फोर जीरो, चार हज़ार एक सौ चालीस। अगर आप लोग करना चाहते हैं तो पहले क्या करना है, eighty four into five by seven into three by four करना, तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
बोडमास मेथड इसमें यूज करना है, आपका आंसर करेक्ट आ जाएगा। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन परसेंटेज से है। रुपया आठ सौ की धनराशि एक्स परसेंट प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर पे चार वर्षों में रुपया नौ सौ बिरानवे हो जाता है। यदि ब्याज की दर एक्स प्लस पाँच परसेंट हो जाती है तो चार वर्षों में वही धनराशि कितनी हो पाएगी, हो जाएगी? एक हज़ार एक सौ बावन। इसका correct answer option A. Next question है, ई एन आई ए सी पहला इलेक्ट्रॉनिक सामान्य उद्देश्य वाला कंप्यूटर था। ई एन आई ए सी में निम्नलिखित में से एन का क्या अर्थ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा numerical, option D. Next question है, मैच दी कॉलम्स। बाइनरी का होगा ये वाला ऑप्शन टू, इसके बाद डेसिमल का होगा ऑप्शन थ्री, इसके बाद हेक्सा डेसिमल का होगा एक सौ दस A B whole to the power sixteen, octal का होगा वन। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। एक बार आप अच्छे से देख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आसानी से आप कर सकते हैं बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प निम्नलिखित कथनों की सत्यता का सर्वोत्तम वर्णन करता है? जी यू आई उपयोगकर्ता भाषा यूजर लैंग्वेज का अनुवाद, जिसमें सरल one line command, single click और डबल क्लिक शामिल है, मशीन भाषा या असेंबली भाषा में करता है। एम एस एक्सेल में वर्कशीट एक फाइल या बुक है, जबकि वर्कबुक सिंगल पेज शीट है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, match the columns. Input unit जो है वो रिसीव्स डाटा फॉर प्रोसेसिंग के लिए होता है। इसके बाद आउटपुट यूनिट जो है वो डिस्प्लेज कंप्यूटेड रिजल्ट है। इसके बाद मेमोरी यूनिट जो होता है वो storage stores programs and computed values के लिए होता है। और प्रोसेसिंग यूनिट जो होता है वो एग्जीक्यूट्स इंस्ट्रक्शन। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा।
लास्ट वन है और सेकंड शिफ्ट का जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को हुआ था, फिर उसका क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तब हम लोग आगे का जो एग्ज़ाम हुआ था इसके बाद उस डे का फिर हम लोग करेंगे सिविल इंजीनियरिंग का जनरल इंजीनियरिंग पेपर वन। इसके बाद फिर ब्रांच पेपर सबका करेंगे और मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल सबका एक एक करके हम लोग कवर करते जाएंगे। आपका ब्रांच कोई भी हो, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, माइनिंग या फिर ऑटोमोबाइल, तो आपका जो अपकमिंग एग्जामिनेशंस है माइनिंग इंस्पेक्टर की, मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर की, उसमें भी ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट एंड बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि हर एक टेक्निकल एग्जाम में जनरल इंजीनियरिंग रखा गया है जेएसएससी की, तो इन सब क्वेश्चंस आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। और जनरल इंजीनियरिंग का क्वेश्चन के अलावा अगर हम लोग जीके जीएस रीजनिंग का जो दो पार्ट हर एक शिफ्ट में आता है, तो वो आपका जेएसएससी की किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए बेनिफिट्स हो सकता है। तो लास्ट वन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है? तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जो होता है वो विनरार होता है। ये सब दो तीन क्वेश्चन जो लास्ट में था ये कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड था। तो उम्मीद है आप धीरे धीरे कवर कर रहे हैं सारे video lectures को। तो आज के वीडियो में लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग न्यू शिफ्ट का फिर ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे जनरल इंजीनियरिंग साइंस का। और जैसे ये सब जनरल इंजीनियरिंग साइंस का कवर हो जाएगा तब फिर हम लोग branch paper civil, electrical, mechanical का कवर करेंगे।